हेलो स्टूडेंट्स, मैं शाइन लूथरा। आज मैं आपको इस वीडियो में कक्षा छह अध्याय छह पूर्णांक प्रश्नावली छह दशमलव तीन करवाऊँगी, जिसका पहला प्रश्न है घटाइए। हमें यहाँ पे पूर्णांक दे रखे हैं और हमने इनको घटाना है, तो हम इसको स्टार्ट करते हैं। ए है इसका पैंतीस थर्टी फाइव माइनस ट्वेंटी, तो थर्टी फाइव लिखेंगे, थर्टी फाइव। अब ये माइनस का साइन है तो माइनस ब्रैकेट ओपन कर लेंगे ट्वेंटी। थर्टी फाइव में से ट्वेंटी को माइनस करेंगे तो क्या आएगा, फिफ्टीन। सिंपल है, इसको सिर्फ माइनस करना है ऐसे। नेक्स्ट है सेवेंटी टू माइनस नाइनटी। अब सेवेंटी टू माइनस नाइनटी, ठीक है। अब हमें इसमें से सेवेंटी टू में से माइनस नाइनटी करना, तो कैसे करेंगे हम, इसमें से माइनस करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, एटीन। लेकिन बड़ी डिजिट के साथ, बड़ी संख्या के साथ माइनस का चिन्ह है तो हमारा उत्तर में भी माइनस आएगा, ठीक है। उसके बाद माइनस फिफ्टीन, यहाँ पे भी माइनस है और अंदर ब्रैकेट में भी माइनस है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएँगे, प्लस, तो क्या हो जाएगा एटीन। अब ये एक प्लस का है और एक माइनस का है, तो प्लस माइनस क्या हो जाएँगे, माइनस। अब हमें जो है इनको माइनस करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, थ्री। बड़ी संख्या के साथ प्लस का साइन है तो आंसर भी हमारा पॉजिटिव आएगा। अब है माइनस ट्वेंटी और माइनस ब्रैकेट में थर्टीन, तो पहले ब्रैकेट ओपन कर लेंगे, माइनस ट्वेंटी, माइनस का माइनस थर्टीन आ जाएगा, बीच, बीच में कोई भी साइन नहीं है तो माइनस थर्टीन हो जाएगा ये। अब ये भी माइनस है, ये भी माइनस, तो माइनस माइनस क्या हो जाएँगे, प्लस। ट्वेंटी और थर्टीन को हम प्लस करेंगे तो क्या आएगा, थ्री और थ्री, थर्टी थ्री, दोनों माइनस किए हैं तो आंसर में भी हमारा माइनस आएगा, ठीक है। ऐसे ही अब आगे ट्वेंटी थ्री माइनस और ये भी ब्रैकेट पे भी माइनस है तो माइनस माइनस क्या हो जाएँगे, प्लस हो जाएँगे ट्वेल्व। अब ट्वेंटी थ्री और ट्वेल्व को दोनों को हम प्लस करेंगे तो क्या हो आएगा हमारा ये थ्री और फाइव, टू और one three, thirty five, thirty five answer आएगा, ठीक है। एफ देखते हैं, माइनस थर्टी टू, ये भी माइनस है, ये भी माइनस है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएँगे फोर्टी। अब एक प्लस है और एक माइनस है, अब हमें फोर्टी में से थर्टी टू को माइनस करेंगे तो क्या आएगा, एट। बड़ी संख्या के साथ प्लस का साइन है तो आंसर भी पॉजिटिव आएगा। जिस संख्या के साथ जो साइन होता है, अगर माइनस का हो बड़ी संख्या के साथ साइन तो हमारा माइनस आता है, बड़ी संख्या के साथ प्लस का साइन हो तो आंसर हमारा पॉजिटिव आता है। तो ये हो गया हमारा प्रश्न एक। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे के क्वेश्चंस करेंगे। आप सभी वीडियोस जो है हमारे चैनल के अंदर जाके चेक कर सकते हैं, सभी वीडियोस वहां पे अपलोडेड हैं और लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। Thank you.
हेलो स्टूडेंट्स, मैं शाइन लूथरा। आज मैं आपको इस वीडियो में कक्षा छह का अध्याय छह प्रश्नावली छह दशमलव तीन का प्रश्न दो करवाऊँगी। प्रश्न दो है, रिक्त स्थानों में से हमें बताना है कि इन दोनों में से कौन सा बड़ा और कौन सा बराबर है, हमें इसमें बताना है, ठीक है, कौन सा छोटा और कौन सा बड़ा है। तो हमें इसको पहले सॉल्व करना पड़ेगा, तभी हम इसको पता लगा पाएँगे। इससे पहले का जो क्वेश्चन है और इससे पहले की जो प्रश्नावली है और इंट्रोडक्शन पार्ट है वो पहले से हमारे चैनल में अपलोडेड है, आप जाके देख सकते हैं। लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। है पहला है हमारा माइनस तीन प्लस माइनस छह, फिर इसके बाद बीच में बताना कौन सा बड़ा कौन सा छोटा, माइनस तीन माइनस माइनस छह। तो पहले हम इसको माइनस तीन, पहले ब्रैकेट ओपन कर लेंगे, minus three plus minus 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 six, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या है, माइनस थ्री और माइनस माइनस प्लस सिक्स, ठीक है। अब ये दोनों क्या है, माइनस, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, तो क्या आ जाएगा सिक्स और थ्री कितना हो जाएगा, नाइन, माइनस का क्योंकि दोनों ही माइनस है। अब इसमें एक प्लस है एक माइनस, तो प्लस माइनस माइनस सिक्स में से थ्री माइनस करेंगे तो क्या आएगा, थ्री। बड़ी संख्या के साथ प्लस का साइन है तो आंसर हमारा पॉजिटिव आएगा। अब एक हो गया हमारा माइनस नौ और एक हो गया तीन। अब माइनस नाइन और तीन में से कौन सा बड़ा है, जब एक ऋणात्मक पूर्णांक होता है और एक घृणा, एक घृणात्मक पूर्णांक पूर्णांक होता है और एक जब एक हमारा ऋणात्मक पूर्णांक होता है और एक जब हमारा घनात्मक पूर्णांक होता है तो दोनों में से कौन सा बड़ा होता है, तो जो हमारा घनात्मक होता है वही हमारा बड़ा होता है, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन पार्ट में भी समझाया था कि एक ऋणात्मक होगा और एक घनात्मक होगा, तो उसमें हमेशा घनात्मक वाला ही बड़ा होगा, पॉजिटिव वाला ही बड़ा होगा। अब इसमें minus twenty one minus minus plus ten, यहाँ पे minus thirty one plus minus minus eleven, plus minus minus. अब हमें क्या करना है, ट्वेंटी वन में से टेन को हम माइनस करेंगे, ट्वेंटी वन में से टेन को माइनस करेंगे तो हमारा आएगा माइनस का इलेवन। क्यों? क्योंकि बड़ी संख्या के साथ माइनस का चिन्ह है। ऐसे ही इधर करेंगे माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, दोनों ही माइनस किया तो आंसर भी माइनस आएगा। वन और वन टू, थ्री और वन फोर, तो क्या आ गया फोर्टी टू। अब ये भी हमारा माइनस इलेवन है, माइनस फोर्टी टू। जब दोनों ही ऋणात्मक होते हैं तो जो छोटी संख्या होती है उसको ही हम बड़ा कहते हैं, यानी कि फोर्टी टू छोटा है और माइनस इलेवन बड़ा है इसके अंदर, तो ये वाला जो है हमारा वो बड़ा होगा। उसके बाद आ जाता है forty five minus minus eleven, तो माइनस माइनस प्लस हो गए eleven, fifty seven plus minus minus four. अब फोर्टी फाइव में हम इलेवन प्लस करेंगे, फाइव में वन प्लस करेंगे सिक्स, फोर में वन प्लस करेंगे फाइव, तो क्या आ गया फिफ्टी सिक्स। इधर हम फिफ्टी सेवन में फोर माइनस करेंगे, इसके अंदर हम फिफ्टी सेवन में से फोर माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा फिफ्टी थ्री।
तो 56 और 53 में से कौन सा बड़ा है? 56 बड़ा है, ठीक है। अब इसका जो है डी पार्ट है वो देखते हैं, इसको भी हम ऐसे सॉल्व करेंगे। Minus twenty five minus minus plus forty two, इधर माइनस फोर्टी टू है, minus minus plus twenty five हो गया, ठीक है। अब एक माइनस का एक प्लस का है तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। फोर्टी टू में से हमें ट्वेंटी फाइव क्या करना है, माइनस करना है। ऐसे ही हमें यहाँ पे भी जो है फोर्टी टू और ट्वेंटी फाइव को दोनों को हमने माइनस करना है। अब 42 में से अगर हम 25 को माइनस करते हैं तो 17 आता है, बड़ी संख्या के साथ पॉजिटिव है तो आंसर भी पॉजिटिव। ऐसे ही यहाँ पे भी माइनस करेंगे तो 17 आएगा, लेकिन माइनस का, क्योंकि बड़ी संख्या के साथ माइनस का साइन है, ठीक है। अब एक तो हमारा 17 है और एक हमारा माइनस सेवनटीन, दोनों में से कौन सा बड़ा? जब एक ऋणात्मक और एक धनात्मक होता है तो हमेशा धनात्मक वाला ही बड़ा होता है, तो हमारा ये जो है वो बड़ा होगा इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर टू भी कंप्लीट हो जाता है। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you. हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज मैं आपको कक्षा छह अध्याय छह पूर्णांक प्रश्नावली छह दशमलव तीन का प्रश्न तीन करवाऊंगी। रिक्त स्थानों को भरिए, हमें इसके अंदर भरना है, हमें देखना है कि इसमें क्या आएगा, ठीक है। प्रश्न छह, प्रश्नावली छह दशमलव तीन का प्रश्न तीन देखते हैं। ये हमने यहाँ पे इसको लिखा हुआ है, ए है minus eight plus dash is equal to zero, यानी कि हमें ये बताना है कि यहाँ पर क्या आएगा कि हमारा आंसर जीरो है। तो एक ये हमारा माइनस का है, माइनस एट, उसके बाद प्लस, उसके बाद हम अगर यहाँ पे एट लिखते हैं, ठीक है, तो ये क्या है माइनस एट, मैं आपको सॉल्व करके दिखाती हूँ, और ये है प्लस एट, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, एट में से एट को माइनस करेंगे तो हमारा आंसर जीरो ही आएगा, यानी कि हमें एक हमें नेगेटिव इंटीजर दे रखा है, ऋणात्मक पूर्णांक दे रखा है, तो हमें धनात्मक लिखना होगा तभी हमारा जीरो आएगा। ऐसे ही इधर होगा, एक हमारा धनात्मक दे रखा है तो अब हमें एक ऋणात्मक लिखना होगा तभी हमारा जीरो आएगा। अब एक धनात्मक है एक ऋणात्मक है तो जीरो आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे माइनस फोर दे रखा है प्लस, इसमें हम क्या करें कि हमारा आंसर जो है वो माइनस ट्वेल्व आए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हमें कैसे पता चलेगा, देखो जैसे कि हम इसको यहाँ पे सॉल्व कर देखते हैं, माइनस ट्वेल्व है हमारे पास और यहाँ पे माइनस फोर है, तो ये इधर हम इसको इधर लेके आएंगे तो हमारा प्लस फोर बन जाएगा, ठीक है। अब प्लस माइनस माइनस, ट्वेल्व में से फोर को माइनस करेंगे एट, और बड़ी संख्या के साथ माइनस का साइन है तो आंसर भी में भी हमारा माइनस आएगा, तो हमारा क्या आएगा माइनस एट, यानी कि हम यहाँ पे हमारा आएगा माइनस एट, तभी हमारा आंसर जो है वो माइनस ट्वेल्व बनेगा, ठीक है। अब जो लास्ट है उसमें है ई, जो यहाँ पे हमें बताना है कि क्या आएगा, उसमें हमने माइनस फिफ्टीन किया तो हमारा आंसर आया माइनस टेन। तो इस केस में हम क्या करेंगे कि हमें बताना है कि हम इसमें क्या माइनस करें कि हमारा आंसर भी जो है वो माइनस टेन आए। तो इसमें भी हम ऐसे करेंगे, माइनस टेन है, इसको हम जब माइनस फिफ्टीन को इधर ले आएँगे तो क्या बन जाएगा, ये माइनस है तो इधर आके ये प्लस हो जाएगा। अब प्लस माइनस माइनस तो क्या आएगा हमारा, फिफ्टीन में से टेन को माइनस करेंगे तो फाइव आएगा हमारा। ठीक है, अब बड़ी संख्या के साथ प्लस का साइन है तो आंसर भी हमारा पॉजिटिव आएगा। It means हमारा यहाँ पे आएगा फाइव। अब फाइव में से माइनस करेंगे फिफ्टीन को तो हमारा आंसर क्या आएगा, माइनस टेन। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री भी कंप्लीट हो जाता है। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you. Hello student, मैं शाइन लूथरा। आज मैं आपको इस वीडियो में कक्षा छह का अध्याय छह पूर्णांक प्रश्नावली छह दशमलव तीन का प्रश्न चार करवाऊँगी। प्रश्न चार है, निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। हमने इनको सॉल्व करना है इन पूर्णांकों को, तो हम इसको सॉल्व करते हैं। आपने इंट्रोडक्शन वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा कि किस तरीके से हम इनको सॉल्व करते हैं। जो जो चिन्ह हमें दे रखे हैं हमने उसी के अकॉर्डिंग सबसे पहले हमने ब्रैकेट ओपन करना है। Minus seven minus eight minus minus plus plus twenty five. ठीक है, अब ये दोनों हमारे माइनस के हैं, ये प्लस का, तो माइनस माइनस क्या हो जाते हैं, प्लस, यानी कि एट और सेवन को हमने आपस में क्या करना है, प्लस, तो क्या आ जाएगा माइनस फिफ्टीन जब हमने इन दोनों को प्लस किया, दोनों ही माइनस है इसलिए यहाँ पे भी हमने माइनस लगाया। उसके बाद प्लस ट्वेंटी फाइव, अब एक प्लस का है एक माइनस का है तो प्लस माइनस माइनस हो जाते हैं, तो ट्वेंटी फाइव में से फिफ्टीन को माइनस करेंगे तो क्या आएगा, टेन। बड़ी संख्या के साथ पॉजिटिव है, प्लस का साइन है तो आंसर भी हमारा पॉजिटिव आएगा। उसके बाद हम देखते हैं minus thirteen plus thirty two minus eight minus one, bracket open कर लिया, ये दोनों हमारे माइनस के हैं तो पहले हम इसको सॉल्व कर लेंगे। Minus thirteen plus thirty two minus minus क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो एट और वन क्या हो जाएगा, नाइन, दोनों ही माइनस के हैं इसलिए माइनस नाइन आएगा। अब इसके अंदर ये भी हमारा माइनस है और ये भी हमारा माइनस है, तो इन दोनों को माइनस माइनस प्लस कर सकते हैं। पहले माइनस थर्टीन और minus nine plus thirty two, तो ये क्या हो गया, माइनस माइनस प्लस, थर्टीन के अंदर हम नाइन प्लस करेंगे पहले, तो ये आ जाएगा हमारा माइनस ट्वेंटी टू, दोनों को प्लस करेंगे तो प्लस थर्टी टू। अब एक प्लस का है और एक माइनस का है, तो अब हमें थर्टी टू में से जब ट्वेंटी टू को माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, टू में से टू माइनस करेंगे हम जीरो, थ्री में से टू माइनस करेंगे वन। अब इसका भी आंसर क्या आया, इसका आंसर आया हमारा टेन। ऐसे ही हम सी देख लेंगे, माइनस सेवन, अब एक प्लस का एक माइनस का तो plus minus minus eight, plus minus minus ninety. अभी क्या हो गए, तीनों ही जो है हमारे माइनस के हो गए, तो पहले हम किसी भी किन्हीं भी दो को पहले प्लस कर लेंगे, पहले इन दोनों कर लेते हैं, माइनस फिफ्टीन माइनस नाइनटी, अब ये दोनों भी माइनस के हैं तो माइनस माइनस प्लस नाइनटी और वन हंड्रेड फाइव को सॉरी फिफ्टीन को प्लस करेंगे तो वन हंड्रेड फाइव आएगा माइनस का, क्योंकि दोनों ही माइनस के हैं। ठीक है, अब इसका लास्ट देख लेते हैं डी, डी है फिफ्टी, अब ये माइनस माइनस प्लस हो गए फोर्टी, और ये भी माइनस माइनस प्लस हो गया टू। अब सारे ही प्लस हो गए तो हम इन तीनों को प्लस कर सकते हैं। पहले इन दोनों को कर लो, नाइन्टी आ जाएगा, नाइन्टी में टू प्लस करोगे तो नाइन्टी टू आ जाएगा। बहुत ही सिंपल है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी जो प्रश्नावली छह दशमलव तीन कंप्लीट हो जाती है, साथ में हमारा अध्याय भी यहाँ पे पूरा हो जाता है। होपफुली आपको अभी आपको हमारी सभी वीडियोस जो है वो हेल्पफुल लगी होंगी। आप हमारी सभी वीडियोस चैनल में जाके प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, नहीं तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो हेल्पफुल लगे तो please like share and subscribe करें। Thank you.